तो आज मैं बनाने वाली हूँ Veg Sandwich, और जो कि बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान है। इसको आप घर पे इजीली बना सकते हैं। ब्रेकफास्ट में आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं और खाने में भी उतना ही टेस्टी है। तो इसको मैं बनाऊंगी ब्राउन ब्रेड से। तो चलिए आइए शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं ज्योति। तो देखिए, Veg Sandwich बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं और दो ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ ऑनियन और कुकुम्बर और जो कैप्सिकम है इसको बारीक रफली चॉप्ड कर लिया है। यहाँ पे मैंने टोमेटो लिए हैं, इसको भी बारीक चॉप्ड कर लिया है। यहाँ पे गाजर लिए हैं, ग्रेट कर लिया है और हरा धनिया भी लिया है, इसको कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने सॉस ली है, मेयोनीज़ ली है, थोड़ा सा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स और ब्लैक पेपर पाउडर भी लिया है। और चलिए यहाँ पे देखिए मैंने चीज़ लिया है और इस तरह से बाद में मैं चीज़ का यूज करूँगी। यहाँ पे सबसे पहले बटर लूँगी। ब्रेड के ऊपर आपको बटर को स्प्रेड करना है। देखिए इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो नॉर्मल ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं ब्राउन ब्रेड का ही Sandwich बना रही हूँ। तो इस तरह से ब्रेड के ऊपर अच्छे से लगा देंगे, एक एक कोने में लगा देंगे। देखिए दोस्तों, बटर को इजीली आप घर पे कैसे बना सकते हैं इसका भी वीडियो मैंने आपसे शेयर किया है, मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए यहाँ पे मैंने एक ब्रेड पर लगा दिया है बटर। अब दूसरी ब्रेड की जो स्लाइस है उस पर मैं मेयोनीज़ लगाऊंगी। आप चाहें तो बटर भी लगा सकते हैं। तो मेरे पास मेयोनीज़ है तो मैं मेयोनीज़ को अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी। अब बटर वाली ब्रेड के ऊपर मैं यहाँ पे दूसरी ब्रेड को रखूँगी। तो इसके ऊपर मैं डालूँगी थोड़े से प्याज, जो कि मैंने बारीक रफली चॉप्ड करके रखे हुए थे। थोड़े ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। अब यहाँ पे मैं डालूँगी थोड़ा सा चीज़, इसको ग्रेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैं ग्रेट करके डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने चीज़ को ग्रेट कर लिया है। थोड़ा ही ग्रेट करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है। अब मैं डालूँगी थोड़े से कैप्सिकम, और देखिए इस तरह से मैंने कैप्सिकम भी डाल दिए हैं। अब थोड़े से कुकुम्बर डाल देंगे ऊपर से। देखिए इस तरह से कुकुम्बर डाल देना है, ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो Sandwich है ना वो टूट जाएगा। तो थोड़ा ही थोड़ा आप सामान डालें, जो भी चीज़ें आपको डालनी है, कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं। गाजर को मैंने ग्रेट करके रखा है क्योंकि गाजर जो है थोड़ी सी सख्त होती है, थोड़ी सी हार्ड होती है, तो उसको आप ग्रेट करके ही डालें। तो इस तरह से थोड़ी सी गाजर मैंने डाल दी है। अब मैं डालूँगी इसमें टोमेटो, थोड़े से ही पीस डालूँगी टोमेटो के। तो देखिए इस तरह से प्रेस कर देंगे हाथों से।
अब मैं डालूँगी ब्लैक पेपर पाउडर और जो कि चिली फ्लेक्स है, ऑरिगेनो। अगर ऑरिगेनो नहीं है आपके पास तो आप स्किप भी कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स डाल देंगे। चिली फ्लेक्स नहीं हो तो अगर आपके पास ड्राई रेड चिली है तो उनको आप थोड़ा सा खलबट्टे पे कूट लीजिए या मिक्सर में थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिए दरदरा, बस आपके चिली फ्लेक्स बन के रेडी हो जाएंगे। यहाँ पे थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे, थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे और इस एक जो ब्रेड की स्लाइस है इसको निकाल देंगे और जो बटर वाली स्लाइस उसके दूसरी तरफ मैं लगाऊंगी टोमेटो सॉस। तो देखिए टोमेटो सॉस को भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे ब्रेड के ऊपर। देखिए अच्छे से मैंने स्प्रेड कर दिया है और अभी इसको सॉस वाले जो पार्ट है ब्रेड का इसको पलट कर आपको रखना है, यानी कि बटर वाला पार्ट ऊपर ही आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए अभी सारी वेजिटेबल्स हो गई हैं और अभी मैं लास्ट में यहाँ पे चीज़ ग्रेट करके डाल दूँगी। तो अच्छे से ग्रेट कर दिया है और जो सॉस वाला पार्ट है ब्रेड थोड़ी सी टूट गई है क्योंकि बहुत फ्रेश है ब्रेड तो बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो इस तरह से हमारा Sandwich रेडी है। अब ब्रेड को पलट देंगे। इस तरफ भी मैं बटर लगा दूंगी, अच्छे से स्प्रेड कर देंगे क्योंकि जो हम लोग इसको तवे पर सेकेंगे तो इजीली बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। तो इस तरह से बटर को आप अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए। तो चलिए हमने यहाँ पे Sandwich तैयार कर लिया है। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है और थोड़ा सा बटर लगाएंगे, आधा चम्मच के करीब मैंने बटर डाला है और बस इसके ऊपर ये ब्रेड रख देंगे। ब्रेड टूट गई है तो आप कोई टेंशन ना लें। तो इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ब्रेड को और बस इसको कवर कर देंगे। एक से दो मिनट के लिए इसको होने देंगे। तो एक से दो मिनट के लिए होने देते हैं। तो चलिए हमारे दो मिनट हो गए हैं। अभी मैं इसको पलट दूंगी। थोड़ा आप संभल कर पलटिएगा क्योंकि ब्रेड टूटी हुई थी। तो इस तरह से आप कवर कर देंगे और हमारा Sandwich जो है रेडी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Sandwich हमारा रेडी है। बहुत ही बढ़िया हमारा Sandwich बन के तैयार हुआ है। देखिए दोस्तों कलर ऐसा ही आएगा क्योंकि ये ब्राउन ब्रेड से बनाया हुआ है। तो इसको मैं कटर से कट कर लूँगी, आप चाहे तो नाइफ से भी कट कर सकते हैं। तो अब ये थोड़ा सा गर्म है, थोड़ा ठंडा होने पर ही आप इसको कट कीजिएगा। तो देखिए ये हमारा Sandwich जो है बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ है। देखिए कितना बढ़िया Sandwich बन के तैयार हुआ है। आप इसको ब्रेकफास्ट में, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। बहुत ही ईजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है और झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए दूसरा तरीका भी आपको बता देती हूँ Sandwich बनाने का, जो कि झटपट बन जाता है। तो इस तरह से देखिए वही मेरे पास कैप्सिकम, प्याज और कुकुम्बर है, वही सब सामान है। तो आप एक साथ कट कर लीजिए। यहीं पे आपको एक बाउल लेना है। बाउल में थोड़ा सा आपको कुकुम्बर, कैप्सिकम, ऑनियन डालना है। यहाँ पे मैं एक से दो Sandwich के लिए जो कि स्टफिंग तैयार कर रही हूँ। एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे टोमेटो डाला है और इसमें ग्रेट किया हुआ गाजर डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे और यहाँ पे थोड़ा सा मसाले डालेंगे, जैसे कि नमक डालेंगे, ऑरिगेनो डालेंगे और चिली फ्लेक्स डालेंगे और ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे और बस इसमें थोड़ा सा मेयोनीज़ डालेंगे। और मेयोनीज़ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने मेयोनीज़ ली है, मिक्स कर दूँगी। तो ये तरीका जो है ना Sandwich बनाने का बहुत ही ईजी है और बहुत ही झटपट बन जाता है। इस तरह से आपको मिक्स कर देना है। अगर आपको मेयोनीज़ कम लग रही है तो थोड़ा सा और ऐड कर दीजिएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने मिक्स कर दी, मुझे कम लग रही है तो थोड़ी सी और डाल रही हूँ। अगर आप मेयोनीज़ ज़्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा और भी डाल सकते हैं। तो चलिए Sandwich की स्टफिंग तैयार हो गई है। तो यहाँ पे मैंने ब्राउन ब्रेड ली है। तो ब्राउन ब्रेड आप चाहे तो नॉर्मल ब्रेड भी ले सकते हैं। तो इसमें मैंने बटर लगा दिया है। एक ब्रेड की स्लाइस के ऊपर आपको बटर लगाना है और दूसरी ब्रेड की स्लाइस पर आपको सॉस लगाना है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा तीखा भी बना रही हूँ। मेरे पास ये हरी चटनी है, हरा धनिया, मिर्ची, लहसुन और अदरक डाल के मैंने इसको बारीक पीस लिया है। तो ये हरे धनिए की चटनी है। बटर के ऊपर इसको भी स्प्रेड कर देंगे। दूसरी ब्रेड की स्लाइस पर आपको टोमेटो सॉस लगा देनी है। तो ये चटनी लगाकर एक बार आप Sandwich बनाइए, इतना टेस्टी लगता है ना दोस्तों कि मज़ा आ जाएगा आपको। तो एक बार इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा। जो भी स्टफिंग जो हमने बनाई थी इसके ऊपर रख देंगे। तो देखिए Sandwich के ऊपर आपको इस तरह से फैला देना है और ये बहुत ही आसान है। तो इस तरह से थोड़ी सी जो है चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर देंगे और जो कि ऑरिगेनो और ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे ऊपर से और थोड़ा सा जो हमारे पास चीज़ है, चीज़ को ग्रेट करके डाल देंगे। वाह, क्या बढ़िया लग रहा है ना। तो चीज़ डाल के आप ज़रूर बनाइएगा, चीज़ नहीं है तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। तो देखिए चीज़ डाल दिया है। अभी इस ब्रेड को इसके ऊपर आपको रख देना है। जो सॉस वाला पार्ट है ब्रेड का उसको आपको पलट के रखना है। तो देखिए जितना भी चीज़ गिर गया है इसको भी डाल देंगे अच्छे से, हाथों से अच्छे से फैला देंगे ताकि एक एक कोने तक चीज़ जा सके। अब ब्रेड को पलट देंगे। तो ऊपर से आपको लगाना है बटर। बटर यहाँ पे मैं थोड़ा सा ही लगा रही हूँ, अगर आप ज़्यादा लगाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं। ये सिर्फ सेकने के लिए है। और यहाँ पे मैंने गैस पर पैन रख दिया है। गैस की फ्लेम धीमी रखें, थोड़ा सा बटर डाला है और Sandwich को इस तरह से रख देंगे। देखिए धीरे से ही रखें और इसको कवर कर देंगे, एक से दो मिनट के लिए होने देंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो चलिए अभी जो है हमारा Sandwich तैयार हो गया है एक साइड से। तो अभी इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि जो इसके अंदर चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो अभी इसको दो स्पैचुला की हेल्प से पलट दूंगी। आराम से कीजिएगा, नहीं तो ये टूट भी सकता है।
इस तरह से पलट दिया है, थोड़ा सा बटर ऊपर और लगा देंगे और बस इसको कवर कर देंगे और फिर आपको फिर से पलट देना है। इस तरह से अलट पलट करके आपको क्रिस्पी सेकना है। देखिए इस तरह से मैं प्रेस कर रही हूँ, इसलिए प्रेस कर रही हूँ इसके अंदर जो भी चीज़ है ना वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और निकल के थोड़ा सा बाहर आ जाए। बहुत ही बढ़िया लगता है और ब्रेड है ना थोड़ी क्रिस्पी हो जाए। तो बस इस तरह से आपको अलट पलट करते हुए ब्रेड को सेकना है। तो यहाँ पे हमारी जो Sandwich है Veg Sandwich बिल्कुल तैयार हो गई है। तो चलिए इसको आराम से निकाल लेते हैं प्लेट में और सर्व कर लेते हैं। तो देखिए इसको मैंने कट कर लिया है, आप चाहें तो बिना कट करके भी खा सकते हैं, आप चाहे तो कट करके भी सर्व कर सकते हैं। इसको आप बच्चों को लंच बॉक्स में और टिफ़िन में और आप चाहे तो ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। बहुत ही झटपट बनने वाला ये Veg Sandwich है जो कि बहुत ही ईजी है। तो चलिए दोस्तों, आपको कैसा लगा ये Sandwich एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी सभी वीडियो आपके नोटिफिकेशन में।